Hello everyone, good evening. Recently अभी आप लोगों ने कुछ ट्वीट्स या फिर टेलीग्राम ग्रुप्स या फिर यूट्यूब वीडियोस से कुछ चीज़ें पता चली होंगी। इवन आप किसी भी चाय की थड़ी पे बैठे होंगे तो ये बातें बहुत नॉर्मल हैं। इवन हमारे पास भी जो स्टूडेंट्स आते हैं वो इस चीज़ के बारे में बात करते हैं कि नेक्स्ट वैकेंसी कब आ रही है ना, ये RAS 2024 की जो वैकेंसी है वो कब आ रही है। कुछ लोग मतलब ये बात भी बोल देंगे कि भाई इस सोर्स से ये बात पता चली है, इस सोर्स से ये बात पता चल रही है हमको। मैं बिल्कुल क्लियर बता दूं, हमारा कोई सोर्स नहीं है। वैकेंसी आए या ना आए, है ना, उससे पहले कुछ चीजें हैं जो एज ए मेंटोर या फिर एज ए TEJ Team मैं स्टूडेंट से पूछना चाहता हूं, और ये सवाल हैं कुछ जो आपको भी खुद से करने हैं। जैसे आपने देखा होगा कि अभी दो तरीके के स्टूडेंट हैं, एक तो जो फ्रेशर्स हैं और एक जो लोग अनफॉर्चुनेटली की Prelims में रह गए थे इस बार, है ना, और एक जो स्टूडेंट्स हैं वो इस बार Mains लिख के आए हैं, ठीक है। अब वैकेंसी कब आएगी हमें नहीं पता इस बात का बिल्कुल भी, लेकिन हमें कुछ चीजें जो है एनालाइज की हैं या फिर पिछले डेढ़ साल से हम लोग जो स्टूडेंट से इंटरेक्ट कर रहे हैं और इस फील्ड में हैं, तो वो कुछ चीजें हैं वो एनालाइज करने के बाद मुझे कुछ क्वेश्चन है जो आप लोगों से करने हैं, जो लोग पर्टिकुलरली RAS की Preparation में हैं। जो फ्रेशर्स और Prelims में जो अनफॉर्चुनेटली रहे थे स्टूडेंट्स, उनसे कुछ सवाल हैं कि क्या आपको पूरा का पूरा जो सिलेबस है वो याद है? आप खुद से एक बार पूछ के देखना कि सिलेबस का एक एक वर्ड, कि कौन सा टॉपिक किस सब्जेक्ट में आएगा, चाहे वो Prelims की बात हो या फिर Mains की बात हो, क्या आपको याद है कि कौन कौन से टॉपिक किस यूनिट में है, किस सब्जेक्ट में है? दूसरी चीज, हम लोग बात करते रहते हैं कि जैसे इस बार Mains के पेपर में भी हुआ, स्टूडेंट्स में काफी डिस्कशन था ये कि नोट्स से पेपर नहीं आया, ठीक है, तो क्या आपने अपने नोट्स बना लिए खुद के? आपके पास शॉर्ट नोट्स हैं हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज, आपने उन पे काम कर लिया? और मैं ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूं, मैं आपसे पूछूंगा बाद में कि हाँ पर्टिकुलरली ये चीजें करना क्यों जरूरी है। क्या आपने अभी तक जितने RAS के पेपर हुए हैं, चाहे वो Prelims के हैं चाहे फिर वो Mains के हैं, उनका एनालिसिस कर लिया आपने? आपने ये देख लिया कि लास्ट टाइम जो Prelims का पेपर नहीं हुआ था क्लियर, वो किन कारणों से नहीं हुआ था, चाहे वो फिर एक नंबर ही क्यों ना रहा हो, दो नंबर, तीन नंबर, पांच नंबर, इतने ही नंबर से स्टूडेंट्स के पेपर रहे थे, तो क्या आपने वो देख चुके?
आपको ये बात पता है कि जो हम लोग ऑथेंटिक बुक्स की बात करते हैं कि इस बार क्या था कि नोट से नहीं आया, तो हमें ऑथेंटिक बुक्स या फिर ऑथेंटिक मटेरियल आपके पास है भी या नहीं है? पहली चीज तो ये, अगर है तो क्या आपने उसको रीड कर लिया है, और अगर रीड कर लिया है तो क्या आपके पास उसके शॉर्ट नोट्स हैं? आपने, आप टॉपर्स के बहुत सारे इंटरव्यूज आपने सुने होंगे, है ना, और टॉपर्स एक बात भी बोलते हैं कि हमें टॉपर्स की जो कॉपी होती है लास्ट ईयर वाली, क्या आपने वो कॉपीज उठा के देखी कि उनके मेंस में किसी पर्टिकुलर आंसर में, किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में इतने मार्क्स कैसे आए हैं, क्यों मार्क्स कम है, कहां पे एग्जामिनर मार्क्स काट रहा है? तो ये चीजें आपने करके देखी, आपको ये चीजें पता है कि कौन सा सब्जेक्ट है, उस पर कितना टाइम आपको इन्वेस्ट करना है, है ना, कि कितने नंबर ऑफ डेज आपको लगाना है, कि इतने दिन में तो मैं एक सब्जेक्ट को पढ़ लूंगा। जब ये चीजें आपने तैयार ही नहीं की है तो फिर चाहे वैकेंसी सितंबर में आए, चाहे अक्टूबर में आए, या फिर चाहे नवंबर में आए, या फिर 2025 में आए, जब तक आप इस चीज के साथ रेडी नहीं हो तब तक आप कैसे एग्जाम दे पाओ? फिर तो इसका मतलब फिर वही एक साइकिल। लेट अस सपोज हम मान के चल लेते हैं, जिस तरीके की बातें चल रही हैं, जिस तरीके का डिस्कशन हो रहा है कि वैकेंसी आ जाती है, मान लेते हैं कि 15 सितंबर को वैकेंसी आ गई, तो एक बात तो ये आप भी मान रहे होगे कि इस बार गवर्नमेंट चीजों को फास्ट करेगी, चलो नहीं भी करती है, ठीक है, तो अप्रोक्सीमेटली 100 डेज या फिर 3 मंथ्स के आसपास हमें Prelims का टाइम मिलेगा। तो इन 100 डेज में या फिर 3 मंथ्स में क्या हम ये जो सारी चीजें हैं, ये जो पूरा सिलेबस है, ये शॉर्ट नोट्स हैं, ये सारे कवर कर लेंगे हम लोग? जैसे ही वैकेंसी आएगी, हम लोगों की क्या टेंडेंसी होती है कि हम लोग सिर्फ Prelims के सिलेबस की तरफ भागते हैं। मान लिया Prelims हो गया, बहुत अच्छी बात है, हमने इतनी मेहनत की 3 महीने में कि हमारा Prelims हो गया। Prelims के बाद बारी आती Mains की। तो क्या आप Mains के लिए जितने सब्जेक्ट्स हैं, 4 पेपर हैं हमारे, क्या वो चारों के चारों पेपर आपके रेडी हैं? मैं रेडी के लिए क्यों बात कर रहा हूं, क्योंकि जब Prelims होगा तो आपके दिमाग में सिर्फ एक बात आएगी और वो आएगी कि आपको अब सिर्फ टेस्ट सीरीज लगानी है, आपके पास इतना ही टाइम है। या फिर हम लोग स्टूडेंट्स क्या करते हैं, हम नोट्स की तरफ भागते हैं कि हमें मार्केट से ना कोई भी नोट्स मिल जाए, और फिर हम उन्हीं नोट्स को क्रिटिसाइज कर रहे होते हैं कि ये अच्छे नहीं थे, ये बुरे हैं, ये इनसे पेपर नहीं आया। आपने अपने नोट्स बना लेने चाहिए थे। आपको तो पता है ना ये बात कि ऑथेंटिक बुक्स या आरबीएससी की या एनसीईआरटी की बुक्स हैं, उनसे चीजें कवर होंगी, तो आपने क्यों नहीं बनाए? आपके पास तो इनफ टाइम है।
एक और चीज, अभी मेंस वालों की बात कर लेते हैं ना, कि मेंस वाले जो स्टूडेंट्स हैं, जो जिन लोगों ने मेंस दिया है, अभी ऑलमोस्ट एक महीना हो गया ना मेंस को कंप्लीट हुए, तो आपने एनालाइज किया कि आपके किस सब्जेक्ट में कितने मार्क्स या फिर कौन सा सब्जेक्ट जो है वो आपका वीक था, कौन सा सब्जेक्ट आपका स्ट्रॉन्ग था, कोई टॉपिक ऐसा था कि जो आपने सुना ही नहीं था। इस बार के टॉपिक आपने देखा होगा Current Affairs से ज्यादा क्वेश्चंस बने। अगर आपको लगता है कि आपका इंटरव्यू कॉल आ रहा है तो क्या आपने न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू किया? और अगर आपको लगता है कि यार नहीं, मैंने तो बुक्स नहीं पढ़ी थी, नोट्स पढ़े थे, नोट्स से नहीं आई चीजें, तो आपने अपने उन सब्जेक्ट्स के नोट्स बनाए जो आपके पास नहीं थे, या आपने वो किताबें पढ़ना शुरू किया जो अब आपको पता चल गया कि हाँ इन किताबों से क्वेश्चन आए। और अगर अभी भी नहीं पता चला है तो क्या आपने उन चीजों को ढूंढ लिया कि हाँ यार किस सोर्स से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। कोचिंग इंडस्ट्री या कोचिंग जो इंस्टीट्यूट्स हैं वो तो चलो ठीक है अपना काम कर रहे हैं, बट आप preparation कर रहे हो, preparation आरएस आपको बनना है, क्या आप अपने लेवल पे इन चीजों पे काम कर रहे हो? अब मैं इसका दूसरा फेज दिखाता हूं, आप देखना एक बार, जो टॉपर्स होते हैं, जो टॉपर्स कौन लोग जनरली बनते हैं, जो लोग चार से पांच साल इसी preparation मोड में हैं। दूसरे लोग जो यूपीएससी की तैयारी कर चुके हैं, जिनका जो इंडिया वाला पार्ट है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, वो आते हैं राजस्थान का पार्ट तीन चार महीने में पढ़ते हैं, दो महीने में पढ़ते हैं, कवर कर लेते हैं। या फिर वो कंटिन्यूअसली काफी साल से लगे हुए हैं, या फिर उनकी स्कूलिंग बहुत अच्छी होती है, बेसिक अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी होती है। तो कैसे कंपीट कर पाओगे आप इन लोगों के साथ? वो सिंपल क्या करते हैं, उन्हें पता है कि Prelims हो जाएगा और फिर क्या है मेंस के आते हैं, मेंस की टेस्ट सीरीज, कोई भी दो टेस्ट सीरीज उठा लेते हैं मार्केट से और उन टेस्ट सीरीज को लगा लेते हैं और अपना रैंक सिक्योर कर लेते हैं। आप रेडी हो इन चीजों के लिए? ये ये सवाल खुद से कर लो। vacancy कब आएगी नहीं आएगी उस पर बात नहीं है। अभी आपने पेपर देखा होगा, आपको ये चीज तो बिल्कुल एनालाइज कर भी ली होगी आप लोगों ने कि हम तीन से चार महीने के अंदर पेपर नहीं निकाल सकते। आप, और अगर ये बात भाई हो सकता है कि आप बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट हो कि मैंने एक बार कोई चीज पढ़ी मुझे याद होगी तो मैं पेपर में आराम से कर सकता हूं। क्या आपने अपने आंसर राइटिंग पे काम किया? क्या उतने आंसर्स लिख लिए आपने कि चीजों को सोल्व कर पाओ, आप देख पाओ कि हाँ कहां पे कमी हो रही है?
ये कुछ सवाल हैं जो मैं हर स्टूडेंट से, जो लोग तैयारी करें, खासकर जो फ्रेशर्स हैं या फिर जिन लोगों का लास्ट ईयर Prelims रह गया, आप एनालाइज तो करो सारी चीजों को। आपको पीवाईक्यू आपके पास सॉल्यूशन होने चाहिए इनके, और ये सॉल्यूशन ऐसा नहीं कि आप गए मार्केट से उठा लिया, कोई किताब आ गई आपने मार्केट से उठा ली, ठीक है, आप एज ए रेफरेंस उनको ले सकते हो, लेकिन आप जब खुद से इन चीजों को उठा के करोगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। क्या आपने काम कर लिया इन चीजों पे? और दूसरी चीज, जो टॉपर है ना, हमें नहीं पता कौन टॉपर है, बट मैं इतना इंश्योर कर सकता हूं कि उसे वैकेंसी का कोई फर्क ही नहीं पड़ता कि वैकेंसी कब आएगी। वैकेंसी चाहे दो महीने बाद आओ, चाहे चार महीने बाद आओ, या फिर पांच महीने बाद आओ, अगर उसने ये बात ठान ली है कि वो पेपर आरएस का ही पेपर देना है, तो वो इसके सिलेबस के अकॉर्डिंग, इसके पीवाईक्यू के अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन कहीं पे बैठ के कर रहा होगा, वो टेस्ट लगा रहा होगा, वो अपनी बुक्स पढ़ रहा होगा, अपने खुद के नोट्स बना रहा होगा। आप सोचो, इकोनॉमिक सर्वे आ चुका, इंडिया का भी आ चुका, राजस्थान का भी आ चुका, बजट भी आ चुका, क्या आप लोगों ने प्रिपेयर कर लिया? आप लोग ये बात बोलते हो कि इकोनॉमिक सर्वे से दस क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन आते हैं, मेंस में भी आगे, Prelims में भी आगे, आपने प्रिपेयर कर लिया? आप खुद से अभी बैठ के पढ़ सकते हो ना। ये बेस्ट टाइम है कि जब तक वैकेंसी नहीं आती है तो Prelims प्लस मेंस वाली जो चीजें हैं उनको खुद से कवर किया जाए। जब तक आप खुद से कवर नहीं करोगे तब तक चीजें नहीं हो पाएंगी। स्पून फीडिंग कोई नहीं करा सकता कि आओ ये लो और ये बैठ के पढ़ लो। नोट्स वाली चीजों को आपने देख लिया होगा। जब तक आप अपनी बुक्स, अपने खुद के नोट्स नहीं बनाओगे, एनालाइज नहीं करोगे, न्यूज़पेपर नहीं पढ़ोगे, टॉपर्स की कॉपियां नहीं देखोगे, आपको ये पता होना चाहिए कि किस तरीके का सिलेबस, कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कहां से क्वेश्चन पूछे गए हैं, आप आंसर राइटिंग नहीं करोगे तब तक चीजें एक रिदम में या सीक्वेंस में नहीं आएंगी। तो हमारा यही बस एक चीज है, आप लोगों से यही चीज कहना चाहते हैं कि वैकेंसी कभी भी आए, ठीक है, चाहे वो पांच दिन बाद आए, चाहे वो दस दिन बाद आए, चाहे दो महीने, तीन महीने, चार महीने बाद, आप पहले खुद से एनालाइज कर लो कि क्या आप रेडी हो। अभी जैसे आज माहौल बना या कल बना, आप लोग क्या करोगे पता, टेलीग्राम पे ही उसमें लगे रहोगे कि हाँ क्या टेलीग्राम पे डिस्कशन चल रहा है, यूट्यूब पे क्या चल रहा है। लेकिन जो टॉपर बच्चा है वो आराम से बैठ के पढ़ रहा है, उसे सच में फर्क नहीं पड़ रहा भाई। उसे ये पता कि मेरा जो सिलेबस का ना ये पार्ट पेपर वन कंप्लीट हो गया, पेपर टू कंप्लीट हो गया, पेपर थ्री, पेपर फोर को मैं नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में या ट्वेंटी डेज में या वन मंथ में कंप्लीट कर दूंगा, चाहे वैकेंसी अब कभी भी आ जाओ। उसे पता है कि मुझे Prelims के कितने टेस्ट लगाने हैं और कहां पे लगाने हैं, कैसे उनके सॉल्यूशंस प्रिपेयर करने हैं। उसे पता है कि मेंस का हाँ कौन सा वाला टॉपिक है जो उसे खुद से नोट्स बनाना है या फिर जो ऑलरेडी उसके पास नोट्स हैं या नहीं है।
तो आप वैकेंसी वाली चीज को छोड़ के अपने काम पे लगो, और आपका काम क्या है, पढ़ाई करना, नोट्स बनाना, अपने आंसर्स अच्छे करना, आंसर राइटिंग करना, या जिस भी चीज में आपको कमी फील हो रही है उसको कंप्लीट करना। तो that's all from my side. और अच्छा है कि वैकेंसी जब भी जल्दी आ जाए तो बेटर है, बट चॉइस आपकी है, आपको पढ़ना है, आपका सारी चीजें प्रिपेयर होनी चाहिए। So all the very best, thank you.